प्राइज पे नजर मारी यहाँ पर क्योंकि जो आज के दिन है शीबा इनुका प्राइज अच्छा खासा पंप करता हूँ नजर आएगा अभी भी लगबग 14% से अपवाड कंडिशन में यहाँ पर बना हुआ है रैंक की बात करें तो 15 रैंक पे स्टेबल है लेकिन बहुत जल्द ही 14 या 13 रैंक पे हमें दिखाई देगा सबसे पहले तो मैं आपको प्राइज का चार्ट यहाँ पर दिखा देता हूँ देख सकते हैं आप सूबे से ही किस तरह प्राइज में चेंज देखने को मिला और एकदम से आप जो प्राइज का ग्राफ है वो एकदम से बढ़ गया और प्राइज भी एकदम से अचानक से ह कारण बताऊंगा भई ऐसा क्यों हुआ क्या मार्किट ने इंपक्ट डाला या फिर कोई होर कारण रहा है सबसे पहले मैं आपको ट्रेडिंग वोल्यूम भी यहाँ पर दिखा देता हूँ जैसे प्राइज यहाँ पर इंक्रीज किया लगबग 14% से तो ट्रेडिंग वोल्यूम भी 152% से प्लस में चलता हूँ नजर आ रहा है जो अक्सर बड़ा कम देखा जाता है जब प्राइज बढ़ जाता है ट्रेडिंग वोल्यूम भी बड़ा होता हो ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है सबसे पहल तो मैं आपको ओवराल मार्किट का दिखा देतों आपको यह न लगबी ओवराल मार्किट ज़ादा इंक्रीज कर गए इसलिए प्राइज जो शीबेन को वो बहुत ज़ादा बढ़ गया तो ओवराल मार्किट मातर लगबग 4% से सिरफ इंक्रीमेंट पर है 3.46% से एग्जैक्ट यहां पर और बिटकोई और इथेरियम भी आपको दिखा देतों देखें बिटकोईन 2.32% से और इथेरियम भी 2.39% से यानि जो टोटल ओवराल मार्किट है उसका इंपक्ट पड़ा है थोड़ा बहुत पड़ा लेकिन इतना जादा नहीं पड़ा है अब मेन कारण क्या है भई प्राइज में एक दो उच्छाल देखने को क्यों मिला तो उसके सीधे सीधे यहां पर दो करना है सबसे पहला है यूएस बेस्ट लोजिस्टिक फर्म जी हाँ गाई शीबा इनू को असेप्ट कर लिया गया यूएस की बेसिक लोजिस्टिक फर्म में अभी पूरा डिटेल से इसको जानेंगे और जो यह पार्टनर्शिप किया है यह होई है बिट पे क्या चीज़ा है किस तरह से वर्क करती है और मैंने बताय हूँ इसके बारे में एक वीडियो बनाई हुआ जो लोग नए जूड़े है इस चैनल से वो किरपकर करके उस वीडियो का आप देख सकते हो चलिए बात करते हैं यह कौन सी फर्म है और क्या कुछ यहाँ पर शीबा इनू के इसके बीच में रहने वारा तो गाईस फर्म का नाम है नोयक लोजिस्टिक इंकम और यह आरी आईट इन्वेस्टमेंट मतरब रियल इस्टेट की फर्म है यहाँ पर और कल पर सो भी मैंने एक वीडियो बनाया था उसके बीच में आपने देखा था वे रियल इस्टेट सी बहुत सी फर्म है शीबा इनू को डोज कोईन को मतरब मेम टोकन को असेप्ट कर रहे हैं बाइदा हल पो बिट पे की मदद से यहाँ पर तो सेम वे में अब यहाँ प प्राइज में क्या चेंज देखने को मिलो और दूसरी चीज यूएस की है यहाँ पर तो यूएस की जो रिपोर्ट आई है टोप 10 ट्रेंडिंग कोईन्स के बीच में यानि 12 मार्स से 18 मार्स के उसके बीच में आप देख सकते हो शीबा इनू लाई कर रहे हैं सावंध रैं नेक्ट दूसरी में जो निज निकल के रही है वो आ रही है बर्निंग से लेके क्योंकि इसी दिन आज के ही दिन बर्निंग के बाद यह प्राइज में इंपैक्ट देखने को मिलो और जो बर्निंग हुई यह वो यह 190 मिलियन शीबा इनू टोकन के 190 million Shiba Inu token की चलिए हम दिखाते हैं इसको पूरे page को सबसे पहले 180.74 million Shiba Inu tokens किये गए है 7 transaction के थूरू burn लगबग 12 घंटे पहले साथ की साथ जो बाकी के 10 लाग के राउंड बच गए है 10 million के सोरी तो वो 8.9 million यहाँ पर वो किये गए लगबग 10 घंटे पहले यहाँ पर burn एक transaction के थूरू यानि लगबग दोनों को मिला के अगर overall देखा जाए तो वो बन जाते है 190 million Shiba Inu token तो इसका भी कहीं न कहीं प्राइज पर चेंज देखने को मिले और जो इनका main अपना target है वो है 600 million Shiba Inu token को burn करने का यहाँ पर इन्होंने लिखा भी है यह देखे 600 million Shiba Inu को जो इनका main goal है यहाँ पर तो गाईज अभी जब party नहीं हुई है उसके बावजूद भी इतनी जादा है यहाँ पर price में pump देखने को मिला जब सिरफ 190 million ही यहाँ पर burn के गया तो सोच के देखो अगर 600 million burn के गये तो price कहां से कहां पर पहुंच जाएगा comment करके जरूर बताएगा यहाँ पर और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर price में और price के graph में भी आप देख सकते हैं किस तरह से price ने graph में pump लिया हुआ है लेकिन अभी यहाँ पर main चीज आती है जो holders है अगर वो थोड़ा सबर करें पेशेंस करें वो sell न लगे तो like जूर करते हैं चैनल को कर लिजे subscribe और comment करके जरूर बताएगे जब burn party organized होगी तब कितना price estimated जा सकता है pumping में क्यूंकि अभी सिरफ 190 million shiba new burn करने के बाद जब price में तिना सा change देखने को मिला है तो फर्दा जब burn party होगी उसके बाद क्या कुछ impact देखने को मिल सकते है